नमस्कार दोस्तों, स्वागत आपका कंपटीशन मटेरियल में। देखिए दोस्तों, काफ़ी दिन बाद मिल रहे हैं तो आपको आपकी काफ़ी रिक्वेस्ट थी, काफ़ी बच्चों के कमेंट थे कि सर हमें जो Delhi police के बारे में स्टैंडिंग ऑर्डर है उसके बारे में बताओ। देखिए दोस्तों, इसमें बिल्कुल साफ साफ शब्दों में लिखा हुआ है कि है क्या, अक्सर मामला है क्या, ठीक है। तो हालाँकि आप सभी तो इंटेलिजेंट हो, आपने पढ़ भी लिया होगा कि क्या है पूरा सिस्टम, लेकिन फिर भी मैं एक अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से मैं बता देता हूँ आपको क्या है, इसमें क्या क्या लिखा हुआ है। मैं आपको थोड़ा क्लियर करने की कोशिश करूँगा, ठीक है। तो देखिए दोस्तों, सबसे शुरुआत में हम बात करते हैं, ये स्टैंडिंग ऑर्डर है हमारा 212, ठीक है, 212 ऑफ 220, मतलब 212 बट्टे 220 का अपना स्टैंडिंग ऑर्डर है ये। इसमें है क्या, इसमें दिया गया है कि जो मेन मेन पॉइंट है दो, दोस्तों मैं वो आपको बता देता हूँ। तो देखिए, सबसे मेन पॉइंट है द एंटायर वैकेंसीज कैटेगरी ये है जो आपकी, ठीक है, ये किसके द्वारा ली जाएगी। अब की बार जो आपकी भर्ती होगी ये आपकी होगी एसएससी के द्वारा, ठीक है, एसएससी के द्वारा आपका ये भर्ती होगी। और इसमें जो क्या क्या है, जो पेपर पेपर आपका एग्जाम है वो आपका एसएससी लेगी, और जो बाकी की जो जो चीज़ें हैं फिजिकल और मेडिकल वो आपका Delhi police के अधीन ही करवाया जाएगा। सबसे बड़ी बात यह है दोस्तों, सबसे बड़ी एक थी कि पेपर कौन लेगा। अब देखिए दोस्तों, आपको पता कहाँ से चलेगा कि वैकेंसी आई है, तो ये आपको दो जगह से पता चलेगा। एक तो आपको एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर आपको पता चल जाएगा, एक आपको Delhi police की वेबसाइट के ऊपर पता चल जाएगा कि वैकेंसी आ चुकी है, ठीक है। और इसकी फ़ीस है वो सौ रुपये फ़ीस है दोस्तों। अब बात करते हैं, देखिए कि इसके कुछ पॉइंट हैं। द कमिश्नर ऑफ, ये तो वो है, देखिए दोस्तों किस किस को वो अपॉइंट करेंगे वैकेंसी भर्ती करवाने के लिए, क्या सिस्टम है वो है ये। देखिए जो पेपर है इसका वो कहाँ कहाँ पे लिया जाएगा मैं बता देता हूँ। देखिए दोस्तों, पेपर है इसका एग्जाम होगा वो खाली दिल्ली में नहीं, वो ऑल ओवर इंडिया इसका एग्जाम लिया जाएगा। इसी में यही बताया गया है कि वहाँ के डीजीपीज जो हैं उनको बता दिया जाएगा कि मतलब एक अच्छी सुरक्षा मुहैया कर, करवाई जाए पेपर के लिए, ताकि कोई चीटिंग वीटिंग ना हो। तो ये हर एक स्टेट में पेपर होगा, ऑल इंडिया पेपर होगा, ठीक है, यही इसमें बताया गया है दोस्तों। और एक कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन होगा। अब बात करते हैं रिक्रूटमेंट का मोड क्या है। देखिए दोस्तों, सबसे पहले आपका सौ नंबर का पेपर होगा, फिर आपके पास पीएमटी और पीईटी आपके जो फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट है और फिजिकल एंड्योरेंस टेस्ट है वो होंगे। अब देखिए दोस्तों, आप ये रिजर्वेशन पॉलिसी पढ़ लीजिएगा, ये तो पिछली बार भी आई थी तो कोई बड़ी बात नहीं, आप आराम से पढ़ सकते हो, मैं इसके ऊपर टाइम ख़राब नहीं करूँगा बिल्कुल भी। अब जो इसकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है वो क्या क्या होगी। देखिए दोस्तों, इसकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन होगी वो बारहवीं पास होगी जो कांस्टेबल है उसके लिए, मेल के लिए। और देखिए दोस्तों, इलेवेंथ पास किस किस के लिए चलेगी। देखिए दोस्तों, जो बैंड्समैन है, बिगुलर्स होते हैं, जो माउंट जो माउंटेड कॉन्स्टेबल्स होते हैं, ड्राइवर्स होते हैं, डिस्पैच राइडर्स होते हैं, इनके लिए दोस्तों ग्यारहवीं पास भी चलेगा। या फिर सन ऑफ सर्विंग, जिनके बेटे मतलब जिनके पिताजी काम कर रहे हैं उनके, ठीक है, तो उस प्रकार से। अब देखिए दोस्तों एसेंशियल रिक्वायरमेंट क्या है, मतलब आपको ज़रूरत क्या है, क्या क्या किस किस की चीज़ की ज़रूरत होनी चाहिए। वो सबसे पहले आता है हमारे पास ड्राइविंग लाइसेंस, वो हमारे पास लाइट मोटर का जो है वो ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए हमारे पास। अब बात करते हैं एज की। एज क्या है, देखिए दोस्तों जो जनरल कैंडिडेट हैं उसकी एज है 18 से 25 और 5 साल के बाद में रिलैक्सेशन मिलता है एस सी एस टी को और 3 साल का मिलता है ओबीसी को। अब देख सकते हो 25 से 3 28 ओबीसी के लिए और 30 होती है S C S T candidate के लिए, ठीक है। और देखिए सबसे बड़ी बात आती है वो आपको मैं बता देता हूँ, the candidate claiming benefits under OBC. देखिए दोस्तों जो बच्चा अब ओबीसी के अधीन आके अपना रिजर्वेशन लेना चाहता है वो एक बात ज़रूर ध्यान में रखे कि उसका जो सर्टिफिकेट है ओबीसी का वो गवर्नमेंट ऑफ एनसीटी के द्वारा जारी किया हुआ होना चाहिए। जो ओबीसी सर्टिफिकेट है, याद रखिएगा ओबीसी सर्टिफिकेट है वो क्या दे, this relaxation will be also be admissible for the candidate who are issued OBC certificate by the government of NCT. और मैं बता देता हूँ आपको एक अहम बात है जो आपको आगे दिक्कत ना देगी, क्योंकि ये पिछली बार भी हुआ था तो मैं आपको बता देता हूँ। देखिएगा कि आपका जो ओबीसी या एससी एसटी का जो सर्टिफिकेट होता है, आप उस पर कोशिश करें कि तहसीलदार की मोहर हो, तहसीलदार के साइन हो, कोशिश करना ना कि नायब तहसीलदार की, क्योंकि ये आपको बोलेंगे कि तहसीलदार के साइन होने चाहिए। इन्होंने पहले, इन्होंने इस नोटिस भी में भी दिखाया है, कहीं एक मैंने पढ़ा था कि तहसीलदार के साइन आपके पास होने चाहिए। तो ओबीसी एससी एसटी की जो भी आपके पास सर्टिफिकेट है, कोशिश करना कि उस पर तहसीलदार के साइन हो, ठीक है, ताकि आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी, क्योंकि तहसीलदार का सबसे बड़ा मान्य है। और देखिए दोस्तों थोड़ा टाइम लग रहा है, धीरे धीरे पढ़ के बताऊंगा, मैंने पढ़ तो लिया था लेकिन फिर भी थोड़ा टाइम लग रहा है, तो आप बिल्कुल वो नहीं है। अब बात करते हैं डेफिनेशन ऑफ एक्स सर्विसमैन। देखिए दोस्तों ये एक्स सर्विसमैन है, ये पढ़ सकते हैं, वो उनको तो पूरा पहले से ज्ञान होता है, तो उनके तो बताने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब बात करते हैं एक्सप्लेनेशन। देखिए इसमें क्या है, ये तो उसी का है दोस्तों। अब बात करते हैं देखिए standard of physical measurement and, देखिए दो फिजिकल मेजरमेंट का स्टैंडर्ड है वो मेल के लिए क्या होगा, मेल के लिए होगा 170 सेंटीमीटर हाइट होगी दोस्तों, जो जनरल कैंडिडेट है उसका 170 सेंटीमीटर हाइट होगी, ठीक है। और मतलब जो ये हैं जो 5 सेंटीमीटर जिनको छूट मिलेगी, ये कौन से कौन से हैं, देखिए ये हिल्स एरिया से जो आते हैं, ठीक है, उनके लिए होगी। और देखिए देखिए साफ बताया गया इन्होंने, candidates claiming this relaxation would be have to provide a certificate of this effect from the competent authority.
ठीक है, ये इन्होंने बताया कि ये अथॉरिटी के द्वारा कौन कौन से हो सकते हैं, अथॉरिटी कौन सी है, डीएम होगा, एसडीएम होगा, डीसी हो गया, ठीक है, और तहसीलदार। देखिए, देखिएगा कम से कम तहसीलदार होता है तो तहसीलदार के द्वारा भी साइन किए हुए होनी चाहिए आपके सर्टिफिकेट पे। ये तो इनके लिए लिया गया है। मैं का कहने का मतलब है जिस जिस कैंडिडेट को छूट चाहिए है, जिस जिसको रिलैक्सेशन चाहिए है, वो सर्टिफिकेट होगी वो कम से कम तहसीलदार के साइन किए हुए होने चाहिए उस सर्टिफिकेट पे। मैं आपको पहले बता देता हूँ ताकि आगे आपको दिक्कत ना आए, ठीक, क्योंकि ये पहले पिछली बार भी हुआ था जब मेरे तो थे, हालाँकि पिछली बार भी ये दिक्कत हुई थी। पाँच centimetre S C S T S T candidate को छूट मिलती है इसके अंदर पाँच सेंटीमीटर, देखिए जिनके मतलब पिताजी या कुछ सर्व कर रहे हैं Delhi police में उनके लिए। अब चेस्ट है वो क्या है, चेस्ट इक्यासी से पिचासी है, नॉर्मल है, कोई दिक्कत नहीं होगी आपको, आराम से चेस्ट वेस्ट तो कर दोगे। फिजिकल के बारे में भी आपको पता ही है दोस्तों, क्योंकि आप इतने दिन से इसकी तैयारी कर रहे हो, आप सोच रहे हो, तो बिल्कुल आपने पढ़ लिया होगा। जो मेन मेन पॉइंट था वो बताने का मेरा मकसद है इस वीडियो में, ठीक है। फिजिकल के बाद में आपके रेस होगी, रेस के बाद में आपका लॉन्ग जंप होगा, फिर हाई जंप होगा, मैं आपको बता देता हूँ। ये फिर आपका ये जब long jump, race, high jump ये हो लेंगे, उसके बाद में आपका जो है आपका मेजरमेंट होगा, चेस्ट होगा, आपका जो वेट होगा, हाइट होगी, ठीक है। ये दे रखा है physical measurement test will be shall be taken only for those candidate who qualify physical endurance test. देखिए जो फिजिकल एंड्योरेंस टेस्ट पास कर लेंगे उन्हीं का मेजरमेंट होगा। अब बात करते हैं फीमेल कैंडिडेट के लिए, वही फीमेल कैंडिडेट के लिए सेम बारहवीं पास होनी चाहिए, अठारह से पच्चीस उनकी भी एज है, पाँच साल का रिलैक्सेशन है जो शेड्यूल एस टी कास्ट से बिलोंग करती हैं। अब पाँच साल का वो है जो विडोज, ठीक है, आप पढ़ सकते हो, ये तो बिल्कुल नॉर्मल बात है, आपने पढ़ ली होगी। जो मेन मेन पॉइंट था मैं आपको फिर से एक बताऊंगा, जो मेन मेन पॉइंट है एक बार आपको बताने की कोशिश करूंगा। अब, अब बात करते हैं फीमेल कैंडिडेट के लिए जो उनका मेजरमेंट है वो एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर हाइट है, और जो हील एरिया से आती है S C S T candidate से आती है उनके लिए दो सेंटीमीटर की छूट है, मतलब एक सौ पचपन सेंटीमीटर तक उनको होना है। अब बात करते हैं रेस की। रेस को फिजिकल आप देख सकते हो यहाँ पे जो आपके सामने बिल्कुल स्पष्ट तरीके से मैं एक एक बताऊंगा तो टाइम लगेगा, लंबी वीडियो बनेगी, तो आप देख सकते हो यहाँ पे जो जो है वो होगा। अब जो बात करते हैं हम मेडिकल की, मेडिकल की क्या सिस्टम है। देखिए मेडिकल के लिए आपका कोई, आपको डिफॉर्मिटी नहीं होनी चाहिए, कोई डिजीज़ नहीं होनी चाहिए, आपको कोई डिफेक्ट नहीं होनी चाहिए आपकी बॉडी में। आपकी आइज़ है, आई सेट कम से कम बारह, छः बाई बारह तक होनी चाहिए, विदाउट ग्लासेस बोथ आइज़, ठीक है। फ्री ऑफ कलर ब्लाइंडनेस नहीं होना चाहिए आपको, ठीक है। कोई करेक्शन मतलब आपके अगर आपने वो करवा रखा है, क्या बोलते हैं उसको, आ, कोई मतलब किसी प्रकार की करेक्शन करवा रखी है तो आपको क्या है कि उसमें तीन चार चीज़ें आपको देखी जाती है दोस्तों। सर्जरी वगैरह करा करा रखी हो अपने मतलब आँखों की तो तीन चार चीज़ें जांचते वो आपको वहाँ पे पता चल जाएगा। कोई मतलब कहने का मतलब है कि आपको ठीक करवाने के बाद में बिल्कुल ठीक होना चाहिए वो। टैटूज है, टैटूज अलाउड है कुछ तक हद तक। क्या क्या कंटेंट होना चाहिए? देखिए कंटेंट ये होना चाहिए कि को किसी धार्मिक, अगर आपका कोई धार्मिक उससे है सिंबल है तो कोई दिक्कत नहीं है। फॉलोड बाय इंडियन आर्मी, जो इंडियन आर्मी भी चलता है थोड़ा बहुत, वो वहीं तक ही परमिटेड है, ये बात इन्होंने बोली है। लोकेशन कहाँ कहाँ होनी चाहिए? देखिए दोस्तों तो टैटू की लोकेशन है वो कहाँ होनी चाहिए? इन इनर मतलब अंदर की तरफ होना चाहिए, बाहर एक स्पष्ट नहीं दिखाना चाहिए। बट है क्या, but only left forearm, right हाथ में वो भी नहीं होना चाहिए, क्योंकि हमारे एक सैल्यूटिंग हैंड होता है राइट हैंड, तो हमें राइट हैंड पे अलाउड नहीं है ये लेफ्ट हैंड की। और कितनी साइज है देखिए दोस्तों, ये हमारी वन फोर्थ साइज होती है, जैसे हमारा हाथ है, ठीक है, तो हम जितना बड़ा हमारा वो जो अंग है उसका उसका वन फोर्थ तक टैटू अलाउड है। एल्बो और हैंड पर्टिकुलर पार्ट क्या है उसका, हमारा एल्बो है, कोनी है, हाथ है, यही मेन पॉइंट है इसके। देखिए दोस्तों, अब सबसे बड़ी बात आती है कि सर एज कब से काउंट होगी, जुलाई से काउंट होगी या फिर जनवरी से। देखिए सबसे मेन पॉइंट यही है दोस्तों, यहाँ पे देखिए आपके सामने है crucial date for determining age limit. Age limit को डिटरमाइन करने की क्रूशियल डेट क्या है? देखिए दोस्तों, द क्रूशियल इसमें है कि अगर आपकी एक first January of the year of the recruitment in case of recruitment start before, अगर 30 जून से 30 जून तक आपकी वैकेंसी की भर्ती निकलती है, जनवरी से लेकर 30 जून तक, तो आपकी एज है वो काउंट होगी 1 जनवरी से। इस पॉइंट को ध्यान में रखना। अगर आपकी 1 जनवरी से और 30 जून के बीच में आपकी वैकेंसी आती है तो आपकी एज काउंट होगी 1 जनवरी से, और उसके बाद में आती है second half of the year की आती है तो वो आपकी 1 जुलाई से स्टार्ट होगी। जैसे 1 जुलाई से लेकर दिसंबर तक, 31 या जो तीस दिसंबर तक आती है तो वो काउंट होगी 1 जुलाई से। समझ गए ना? अगर first half of the year में आती है तो 1 जनवरी से, second half of the year में आती है, जुलाई के बाद में आती है तो वो 1 जुलाई से आपकी एज काउंट होगी। काफ़ी बहुत ये दिक्कत थी कि वो है सर ए जनवरी से काउंट हो गया, ऐसा कुछ नहीं है। आप समझ सकते हो, जो चीज़ है वो समझो। जो आपकी एज है वो आपके दसवीं के सर्टिफिकेट उसी के आधार पर काउंट होगी। अब बात करते हैं relaxation for the wards of the police personnel and multitasking staff of the Delhi police. आप देख सकते हो जो डिपार्टमेंटली है उनको तो सबसे पहले पता ही होगा। और आ, सबसे बड़ी पॉइंट क्या क्या है मैं देख रहा हूँ यार, थोड़ा टाइम लग रहा है मुझे भी।
हाँ, जो आपके एग्जामिनेशन की कोई इन्फॉर्मेशन है वो आपको पोस्ट के द्वारा नहीं भेजी जाएगी, वो आपकी ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर ही अपलोड कर दी जाएगी, आपको वहाँ से देखना पड़ेगा, ठीक है। और सबसे बात बड़ी बात है, जो आपके पेपर होंगे वो बाहर होंगे, लेकिन जो आपके फिजिकल और मेडिकल होंगे, फिजिकल और मेजरमेंट और मेडिकल होंगे वो आपके दिल्ली में ही होंगे। जो जो कैंडिडेट सेलेक्ट होंगे उनके दिल्ली में ही होंगे, ठीक है। अब न्यू पुलिस लाइन, आप कहाँ कहाँ पे आपके फिजिकल होंगे वो अपना ये जो न्यू पुलिस लाइन है, अपना वजीराबाद है, झाड़ोदा है, ये तीन जगह आपके फिजिकल होंगे। आपका जो पेपर में क्या क्या आने वाला है, general knowledge, reasoning, numerical ability, computer, वो आप देख सकते हो, बिल्कुल आपके सामने है। सब्जेक्ट क्या है, जनरल अफेयर्स में रीजनिंग आप पढ़ सकते हो। इनमें टॉपिक दे रखे हैं, आपको कौन से कौन से टॉपिक आएंगे, आप बिल्कुल आराम से पढ़ सकते हो। बाकी आपने पढ़ भी लिया होगा, लेकिन मेरा तो मकसद यही था कि जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है वो आपको मैं एक बार फिर से दोहरा दूंगा दोस्तों। वही बात दे रखी इन्होंने, मैंने पढ़ लिया था, उन्होंने आपको, मैंने आपको पहले बता दिया। हाँ देखिए दोस्तों, बस यही है मेन पॉइंट, मैं आपको बता देता हूँ एक बार फिर क्या है। देखिए जो आपका पेपर होगा वो आपके हर स्टेट में होगा, आपका जो फिजिकल होगा, जो मेडिकल होगा वो खाली दिल्ली में ही होगा। एसएससी के द्वारा आपकी बार पेपर लिया जाएगा, ठीक है। और यही है मेन पॉइंट, और कुछ खासी बड़ी बात नहीं है। जो आपकी एज थी वो बता दी थी, अगर जुलाई जून से पहले होगी तो आपकी एक जनवरी से काउंट होगी, और जुलाई के बाद में होगी तो आपकी एक जुलाई से काउंट होगी। फिर भी कोई समस्या हो, कोई दिक्कत हो तो आप पूछ लेना कमेंट में, कोई दिक्कत नहीं, आपका भाई आपके लिए हाजिर है, ठीक है दोस्तों। उम्मीद है वीडियो समझ में आई होगी, नहीं आई हो तो भी समझ लेना एक बार फिर से देख के, ठीक है दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।